यह मोहनदाल सुखाडिया इनवर्सिटी की वेब साइट से इसको ओपन करेंगे हम जैसे यह ओपन होगा PhD प्रोग्राम के लिए यह पार्टिकुलर लिंक पर आप सेलेक्ट करके इसे खोलेंगे और फाइल को डाउन्डोड करेंगे तो यह रहा आपके सामने मोहनदाल सुखा राजस्थान के सीम रह चुके हैं तो राजस्थान के सबसे लंबे कारेकाल तक सीम रहने वाले मोहनल सुखाडिया है उनके नाम पी यह नोट सिटी पड़ी है फार्म भरने की लास्ट डेट जो है वो है बार्व मार्च दो हजार शोबीस और इसी अप्रेल महीने की उदाइपुर जीले में ही होगा जहां उदाइपुर जीले में ही जाके आपको पार्टिकुलर निवर्सिटी में एंट्रेंस एक्जाम देना पड़ेगा जो फार्म भरने का सुल्क है वो एक हजार रुपया है बिकलांग और स्टोडियल कास्ट, स्टोडियल ट्राइब औ और OBC-NCL के लिए 500 प्या सुल्क रखा गया है इस एंट्रेंस एक्जाम में आपको 50% मार्क्स मांगाने ही मांगाने है और जो HCST, OBC-NCL वाले उनको 45% मार्क्स मांगाने है 100 MCQ होंगे जिसमें 50 MCQ Research Methodology से होंगे और 50 Questions आपके Subject Oriented होंगे यह रही आपकी seat details तो subject wise seatें बताई गए है कि किसमें कितनी seatे है तो जिसे की लेखा सास्ट्र साइंकी की में 4 seatे हैं, Business Administration में 7 seatे हैं, Management Studies में 3 seatे हैं Journalism में 3, Library Information में 1, Political Science में 5, Public Administration में 2, Sociology में 19 seatे हैं, जो की काफी ज्यादा seatे हैं आपको जो definitely sociology ओले को यह फार्म भरना चाहिए, English में 8 seatे हैं, Hindi में 5, History में 4, Genology में 1 seatे हैं, Music में 6, Philosophy में कोई seat नहीं है, राजस्तान में कोई seat नहीं है वो direct interview के लिए आप year कर सकते हैं, इसमें इनकी guideline में ऐसा लिखा हुआ है जड़े बल्ली की बात कर लें, तो master में आपका 55% होना चाहिए और SCHT वालों के लिए 50% होना चाहिए exemption की category में किसी को भी नहीं रखा गया है, चाहिए आप JRF की हों, चाहिए आप NET की हों, चाहिए आप CSIR से LS या JRF हों आपको exemption नहीं मिलेगा अर्थात rate का exam सभी को देना पड़ेगा, फिर उसके बाद short listing होगी, फिर उसके बाद आपका interview होगा and then final selection होगा, तो यह रा मोहन सुखाडिया इनवर्सिटी का form, आशा करता हूँ कि मैंने जो आपको information बताई है, वो अच्छी लगी हो तो कोई भी भविस में PhD information आती है, तो मैं आपको definitely बताऊंगा इसलिए आप मेरे चैनल को subscribe कीजिए, ताकि मेरा मनोबल बढ़े और मैं आपके लिए daily, किसी न किसी तरीके से छोटी से छोटी इनवर्सिटी हुए, या बड़ी से बड़ी इनवर्सिटी मैं वहाँ से PhD की एक सीट भी अगर form आती है, तो मैं definitely आपको बताऊंगा बता सबो, एक बात और कहना चाहूंगा कि sociology वाले student इस form को जरूर भरेंगे, 19 सेटे कम नहीं होती है, बहुत ज़्यादा होती है, तो आप अगर एक हजार या 500 रुपे लगाते हैं, तो आपको 19 सेटे मिल रही है, तो ये एक अच्छी opportunity है, ठीक्या दोस्तों, आसा करता हू कि मेरे दोरा दीगे जान करिया को, ची लगी यो, धन्यवादा